हे गाईज दिस इस प्रीती आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं डबलू एच्चो जिसे हम लोग जानते हैं वर्ल्ड हेल्थ और्गनेजेशन के नाम से हिंदी में बात करें तो विश्व श्वास्त संग्ठन यहां से कुछ इंपोर्टेंट और बहुत बैसिक प्रेस्चन है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर जरूर प्रेस करें इसके लामा अगर आपको इस वीडियो के पीडियेश चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट examtrends.net से पीडियेश को डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक् प्रिक और किया गया है अब डबलू यह चू का कैसा सम्मिधान है आपने सुना होगा संयुक्त राष्ट के बारे में यूएनों के बारे में आपने सुना होगा इसका भी अपना एक सम्मिधान है क्योंकि भाई अगर हम कोई एक international organization बना रहे हैं अंतर राष्ट्री संस्था तीन सो पंचान में पेज इतना लंबा हो कि कहीं का भी सम्मिधान तो इसका formation इसके जो सम्मिधान है उसको स्विकार किया गया है 22 जुलाई 1946 को और इसका formation हुआ है 7 अपरेल 1948 को काफी important question है कई बार एक्जाम में आ चुका है कि डबलू यह चू कि अस्थापना कभू ही है त अब आपके mind में question आ रहा होगा कि यह संयुक्त राष्ट का विशिष्ट अभिकरण क्या है मैंने आपको पढ़ाया है UNE को बारे में जिसका भी link मैं आपको यहाँ पर दे दूँगी otherwise आप मेरे economics की playlist में जा करके UNO के बारे में जरूर पढ़ लिजेगा UNE को कुल 6 अंग है वो सब आते हैं छटा जो टाइप है हमारा special agency तो इसको special agency में कब सामिल किया गया है 15 नॉमबर 1947 को तो यह भी question आप लोग याद रखेगा अब बात आती है कि इसको बनाने की जरूरत क्या पढ़ गई इसके नाम से आपको क्या समझ में आता है कि obvious सी बात है कि किसी ना किसी health issues से संबंदित है तो जैसे अगर हम लोग बात करें विरास्तों के लिए तो यूनेश को बन गया है ठीक है environment की बात करें तो यूनेश बन गया है तो इसी तरह बीमारी वगरा के लिए कि कौन सी बीमारी है उसको खोजना उसे संबंदित टीकों के बारे में जानना या फिर report निकालना की पर्टिकुलर बीमारी से किसी जगां पर कितने लोगों की मृत्ति हो रही है तो यह सारी चीजे एक जगां समराइज करने के लिए डबलू यचो का फॉर्मेशन हुआ है तो इतना सब कुछ पढ़ने से अच्छा समय लीजिए कि जो भी समस्या है हेल्थ रिलेट अगर हम लोग बात करें कि इसके सदस्ट देशों की संख्या है तो 194 है अब यहां पर हम लोग वन लाइनर में देख लेते हैं डबलू यचो के अस्थापना हुई है साथ अपरेल 1948 को इसका मुख्याला है स्विज्जे लैंड के जेनवा सहर में और भारत भी डबलू यच सदस्ट देशों की संख्या डबलू यचो ने अब तक 10 प्रमुख जान लेवा विमारियों की पहचान की है जिसमें कैंसर सभी को पता है कितना है इसको एलामा स्रेब्रो वैस्कुलर डिजीज एक्ट्यूट लोवर रेस्पराइडरेटरिस इंफेक्शन मतलब देखिए सब्सक्राइब करते हैं लोगों की मौत हो जाती है उनके पीछे की जो वजह आगर जैसे अभी वाई-उ-प्रदूशन की अगर हम लोग बात करें तो बहुत से देश ऐसे हैं जहां पर एयर प्लूशन तेजी से बढ़ रहा है है ठीक और इसी वजह से जो है हम लोग शौर उर्जा की तरफ मूव कर रहे हैं कि जहां पर हम लोग जीरो प्लूशन फ्री एनर्जी को जनेरेट कर सके और कार्बन का उसर्जन कम से कम कर सके अभी भारत के अगर हम लोग बात करें तो पिछले दो-तीन सालों में एयर इसके अलावा एक उप महानिदेशक होता है कई सहायक महानिदेशक होते हैं ठीक है अब इसके जो हैं छे चेत्री संगटनों द्वारा लागू किये जाते हैं जिसका प्रतेक प्रमूख एक निदेशक होता है कौन-कौन से दैसे अगर हम लोग बात करें दच्छिर पूर ए मनीला, फिलिपिन्स वहीं फिलिपिन्स, मनीला जहां पर भी हमें मिला है मानो की नई प्रजाती मिली है लुजून जीप पर याद रखेगा फिर हाँ मारा कि अमेरिका के वाशन्टन बेसी में एंद फिर है हमारा अफिका के बेजा विले कांगो यूरोप के कोपेनहेगन डेनमार्क तो इसके ये छे छेत्री ये शंगठन है तो इनका मुख्याले आप लोग याद रखेगा अब कुछ दिवस भी है जो मनाया जाते हैं गर किसी भी पर्टिकुलर दिवस रिलेटेड कोई आसी चीज़े इसके बारे में लोगों को जाग रूप होना चाहिए तो उसको हम लोग एक दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं फिर पर्टिकुलर दिवस की कोई ने कोई थीम रखते हैं वही है हमारा तो इसको के प् आपको पता है कि Tobacco का यूज़ इतना जादा बढ़ चुका है कि वहां बहुत सारी हानी बहुत से लोगों के मृत्य हो रही है ये सारे रिसरच करके मृत निकल है दब्लू ये चोन सब्सक्राइब कि हाँ मृत्य बहुत जादा हो रही है तो में लोगों अब जागरूख करने के लिए कुछ न कुछ कदम उठाना होगा और इसके लिए मैंने आपको बताया भी था कि इंडिया ने क्या किया है एक क्विट लाइन नंबर एशे का पहला देशा इंडिया जिसने टोबैको क्विट लाइन नंबर देता है जो भी टोबैको प्रोड़ लॉंच होते हैं मार्केट में याद रखेगा वहां पर आप कॉल करिए अगर आप छोड़ना चाहते हैं तो वह आपकी हेल्प करेंगे को रिलेट करें कि पहला व्यक्ति जो कि AIDS से बाहर निकला उसको क्या कहते हैं लंदन पेशन दूसरा जो पेशन यह उसको कहते हैं बरलीन पेशन अभी हाल इम बरलीन पेशन चरजह में आ थे तुसको याद रखेगा अब हम लोग बात करते हैं कि डबलू यह चोग नी कौन को बताया RTSS इसका नाम है RTSS चीक है अब इसके अलावाण WHO ने सर्वे किया और उसमें बताया कि भारत एक मात्र देश है जिसमें मलेरिया के मामलों में गिरावट दर्ज की गई है अब यह कौन बताया है डबलो इसको बताया अगर हम लोग बात करें कि दुनिया में Mалаïria से देश की संक्या कितनी है तो इक 11 देश जो कि मालेरिया से ओर भारत ने मेरवी आम का अभयान भी लॉंश किया है इसके बारे में मैंने आपको डेटेल से एक वीडियो पढ़ा दिया है कि ताकि आपको समय वे आ जाए कि ये पर राइश को मुख्त बनाना है यही है मेरा इंडिया का जो हमारा मोटीव है इसके अलावा determined आप देखें हैं नेना से पर प्रॉब्लेम आती हैं इसको करता है और उसके लिए तु से से कम उम्र के बच्चे हैं वो इलेक्ट्रोनिक स्क्रीन जो है उसको बिल्कुल भी ना देखे और अगर हम लोग बात कर रहे हैं 5 साल तक के बच्चों की तो वो मैक्सिमम पूरे दिन में मिला करके एक घंटे से जादा नहीं होना चाहिए अगर वो जैसे मोबाइल का स्क्रीन हो गया टीवी का स्क्रीन हो गया लैप्टॉब का श्क्रीन हो गया इससे क्या होता है कि उनके जो मांसिक चमता है वो कम हो रही क्योंकि बच्चों को क्या है business के में इन्वालव ना चीए उनने खेल कूट करें उनका जो नीध है वो परियाप्त ले तो ये सारी चीज़े हैं डबली एचो ने इसके लिए भी गाइड लाइन जारी किया अब पल्यूशन आप सभी को पता है बढ़ रहा है और मैंने आप से कहा ना कि कोई भी रिपोर्ट पे डबली एचो का एक अधिकार नहीं है उसमें कई भी सुची में कानपूर नंबर वन पे पहुच गया इवेन अगर हम लोग बात करें तो वाराने सी कि भी जो एयर क्वालिटी है उसमें तेजी से गिरावट आई है तो यह रिपोर्ट इसने जारू किया है डबली एचो ने इसके लावे एक संसा है ग्रीन पीस इंटरनेशनल इसने भी अपनी रिपोर्ट जारी किया कि जो सबसे विश्व का प्रदूसित सहर है वो कौन सा है गुरू ग्राम है और सबसे प्रदूसित राज़ानी कौन सी है वो है हमारी दिल्ली तो अलग-अलग संसाय अलग-अलग काम कर दें फिलाल हम लोग रहे थे अपने टॉपि लाइब करें शेयर करें और लाइक करना ना भूले साथी साथ वीडियो पर एड आये तो एड को स्किप मत क्या करिया एड को पूरा देखा करिए थैंक यू फ्रेंस थैंक यू सो मच